हेलो शूटर, मैं Ramesh Kadian, international shooter, Kadian shooting sports academy coach. आज हमारा बातचीत करने का विषय है शूटिंग स्पोर्ट्स के अंदर coaching का क्या महत्व होता है। तो एक शूटर के लिए कोच उतना ही ज़रूरी है जितना कि जीवन के लिए सांस और पानी। बिना गुरु के आपको ज्ञान प्राप्त नहीं हो सकता। तो बहुत से शूटर इंडिपेंडेंट होके शूटिंग करना चाहते हैं या अपने घर पे रह के अपनी मर्ज़ी से शूटिंग करते हैं। तो एक समय तक तो वो ठीक ठाक शूटिंग कर पाएँगे, लेकिन जब उनके ऊपर कोई प्रॉब्लम आएगी तो उसके बैलेंस करना उनके लिए मुश्किल होगा। जब आपके ऊपर मुसीबतें आती हैं शूटिंग के अंदर तो उस समय एक अच्छा गुरु ही आपको उस मुसीबत से बाहर निकाल सकता है। जो बच्चे किसी एकेडमी पे coaching ले रहे होते हैं या फिर लगातार किसी कोच से संपर्क में हैं, उनके मार्गदर्शन में चलते हैं, लेकिन उसके बाद भी शूटिंग का अच्छा ना होना, उसके पीछे क्या कारण है? उसके पीछे दो कारण हो सकते हैं। पहला और छोटा कारण कि हो सकता है आपके कोच को उतनी जानकारी ना हो जितने की आपकी ज़रूरत है। लेकिन दूसरा सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट, सबसे बड़ा कारण 98 परसेंट ये कारण होता है कि शूटर कोच की बात को अच्छी तरह नहीं समझता है। एक या दो परसेंट हो सकता है कि आपके कोच को उतना अनुभव ना हो कि वो आपको अच्छी coaching दे पाएँ, एक या दो परसेंट। लेकिन 98 99 परसेंट कारण होता है जो कोच आपको कुछ बताते हैं उसको आप उस तरीके से नहीं समझते हैं। जो कम्युनिकेशन गैप हो जाता है कोच और शूटर के बीच में। तो आप जहाँ भी सीख रहे हैं, जिससे भी सीख रहे हैं, यदि आपको उनकी बात समझ में नहीं आ रही है तो आप पर्सनली उनसे जाके मिलिए और उसके बारे में बार बार पूछिए कि आपने जो टेक्निक बताई है फॉलो करने के लिए, उसको मैं कैसे फॉलो करूँ, उसका मतलब क्या है, आपने जो शब्द बोले हैं मेरे लिए, उन शब्दों का क्या मतलब है। फॉर एग्जाम्पल, बहुत से कोच बताते हैं या सभी कोच बताते हैं ट्रिगर ऑपरेशन स्मूथली होना चाहिए। तो ट्रिगर ऑपरेशन के अंदर दो तीन कार्रवाई होती हैं, जैसा कि आपकी फिंगर कैसे रखी होनी चाहिए ट्रिगर के ऊपर, आपके ट्रिगर का फर्स्ट पुल, सेकंड पुल, उसके ऊपर आपको कैसे प्रेस करना चाहिए, कितनी देर तक उसको दबा के रखना चाहिए, कैसे उसको छोड़ना है। तो सिर्फ ट्रिगर ऑपरेशन बोल देने के अंदर एक शब्द के अंदर इतनी सारी बातें आ जाती हैं। ट्रिगर फिंगर का रखना, आपकी ट्रिगर फिंगर का एंगल, आपका first pull, second pull, second pull के वेट, सेकंड पुल के अंदर कितना वेट है, और आप जो शूटिंग करते हैं वो लॉन्ग होल्डिंग में करते हैं या शॉर्ट होल्डिंग के अंदर करते हैं या फास्ट शूटिंग करते हैं, उस टाइमिंग के हिसाब से आपका ट्रिगर कैसे प्रेस होना चाहिए। इन सारी बातों को मिला के एक शब्द बनता है स्मूथ ट्रिगर प्रेस। तो इसी तरीके से आप अपने कोच से संपर्क कीजिए, उनसे अच्छी coaching लेने की कोशिश कीजिए कि जो उन्होंने बताया उसका मतलब क्या है, जिससे कि आपकी प्रोग्रेस ना रुके। और जब कोच आपको अच्छी तरह समझा देते हैं तो उसके बाद हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है शूटर की, कि शूटर उसको कैसे अपने इवेंट के अंदर लेके आएगा, अपने गेम के अंदर उस चीज़ को फॉलो करेगा। यदि आपके अंदर काबिलियत है तो आप अपने कोच की बताई हुई टेक्निक को अपनी ट्रेनिंग के दौरान उसको अप्लाई कर देंगे। और अगर अंदर आपके अंदर टैलेंट नहीं है, काबिलियत नहीं है, तो सिंपल से सिंपल बताई गई बात को भी आप फॉलो नहीं कर पाएंगे और आपकी प्रोग्रेस एक जगह पे जाके रुक जाएगी। तो शूटिंग के लिए coaching मोस्ट इम्पोर्टेंट है। एक अच्छे कोच का होना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है और इन सब चीज़ों से ज़्यादा ज़रूरी है आपका समझदार होना और अपने कोच की बताई हुई बातों को मानना, उनको फॉलो करना। यदि आपका शूटिंग स्पोर्ट से संबंधित कोई सवाल होता है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।